जय हिंद। Aaj ki is video में जानेंगे कि अगर आप Bihar से हैं और आप online ke Madhyam से charitra Praman patra, जिसे आप acharan Praman patra के भी नाम से जानते हैं, character certificate के भी नाम से जानते हैं, अगर आप बनाना चाहते हैं तो आपको online ही अप्लाई करना होगा और online प्रोसेस से ही आपका जो बन जाएगा। तो आप कैसे बनाएंगे स्टेप बाय स्टेप, शुरू से लास्ट तक का एकदम complete process हम आपको बताएंगे। इस video को अगर लास्ट तक आप देख लेते हैं, आप खुद से आप जो है online के माध्यम से अप्लाई कर पाएंगे घर बैठे अपने मोबाइल के माध्यम से। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले हम आपको कुछ दिखाना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे, जब आप online अप्लाई कर देंगे तो अप्लाई करने के बाद जो है आपका एक रिसीविंग मिलेगा जो कि कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। और जब आपका सर्टिफिकेट बन जाएगा तो बनने के बाद आपका सर्टिफिकेट कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। ये सर्टिफिकेट मेरा इंग्लिश माध्यम में है, आप चाहे तो हिंदी इंग्लिश जो भी आपको अच्छा लगे उस लैंग्वेज में आप बना सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं कैसे आपको जो ये फॉर्म को फिलअप करना है, ठीक। तो चलिए सबसे पहले आपको जो इसकी Official website पे आ जाना है। तो सबसे पहले जो Official website का लिंक है video के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो या नहीं तो आपको गूगल में आना और टाइप करना है service online dot Bihar dot gov in. जैसे टाइप करेंगे, अगर आप मोबाइल में ओपन कर रहे होंगे तो आपको जो कुछ इस प्रकार से जो है देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपका जो है मोबाइल में शो करेगा। और यहाँ पे जैसे कि नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा online आवेदन दे का, और उसी के नीचा में देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है लोक सेवाओं का अधिकार की सेवा। उसी के नीचा में यहाँ पे देखिए चार नंबर में गृह विभाग का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए आचरण प्रमाण पत्र के लिए आवेदन, यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे अगर मोबाइल से आप देख रहे हैं, या नहीं तो डेस्कटॉप मोड में करेंगे तो आपका सेम टू सेम ऐसा ही देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे हम जो है क्लिक करते हैं, प्लस पे क्लिक करेंगे और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है ये फॉर्म निकल के आ जाएगा, आचरण प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र, जिसे आप character certificate के नाम से जानते हैं या फिर जो है चरित्र प्रमाण पत्र के नाम से भी आप जानते हैं और सुने ही होंगे, ठीक। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आपको अपना विवरण फिल करना है, जिसके नाम से ये सर्टिफिकेट आप बनाना चाहते हैं उसका यहाँ पे डिटेल्स फिल करना होगा। सबसे पहले आपको ये बताना होगा कि ये प्रमाण पत्र आपको हिंदी में चाहिए या फिर इंग्लिश में चाहिए। जैसे कि हम आपको दिखाए तो ये प्रमाण पत्र देखिए मेरा इंग्लिश में है, तो अगर आप यहाँ पे हिंदी पहले से आपका सेलेक्ट रहेगा, अगर हिंदी अगर छोड़ देंगे तो आपका प्रमाण पत्र हिंदी में बन के आएगा। अगर आपको इंग्लिश में चाहिए तो आपको यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करना होगा, तब जाके आपका सर्टिफिकेट इंग्लिश में बनेगा। तो यहाँ पे हम जो हिंदी को सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे आप जेंडर अपने अनुसार यहाँ पे फिल कीजिए। अभिवादन में कोशिश कीजिए कि कुछ नहीं लगाने का, सीढ़ी यहाँ पे मत ही लगाइए, ठीक। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नाम फिल करना होगा इंग्लिश में और यहाँ पे हिंदी में। अगर आप डेस्कटॉप से या फिर लैपटॉप से अगर फिल कर रहे होंगे, जैसे ही आप अपना नाम को टाइप करेंगे और स्पेस पे क्लिक करेंगे, इस साइड में आपका हिंदी ऑटोमेटिक हो जाएगा। लेकिन अगर आप मोबाइल से फिल कर रहे होंगे तो आपको दोनों साइड जो है, आपको इधर भी जो है इंग्लिश में नाम लिखना होगा और हिंदी में भी आपको टाइप करना होगा। तो उसी प्रकार से अपने फादर्स ने मदर्स नाम फिल कर देंगे। अगर कोई महिला बना रही है तो ऐसी स्थिति में हस्बैंड का नाम भी यहाँ पे फिल करना होगा।
और यहाँ पे आपको एक मोबाइल नंबर यहाँ पे देना जो है मैंडेटरी है, क्योंकि यहाँ पे स्टार मार्क लगा हुआ है। और कोशिश कीजिए एक आप ईमेल आईडी दे देने का, जब भी आपका सर्टिफिकेट बन जाएगा तो ईमेल पे जो है आपको भेज देगा, तो डायरेक्ट आपको डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा, ईमेल से आप डाउनलोड कर लेंगे, अपने कामों में यूज कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे अस्थायी पता आपको फिल करना होगा, यानी कि आपका परमानेंट एड्रेस क्या है। तो ये Bihar सरकार का जो Official website है, तो यहाँ Bihar पहले से आपको जो सेलेक्ट देखने को मिलेगा, कोई अन्य राज्य आप सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। इस वेबसाइट से सिर्फ और सिर्फ Bihar के लोग ही अप्लाई कर सकते हैं और बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम अपना डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। अनुमंडल जो आपका आएगा, अनुमंडल को यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। आपका ब्लॉक क्या आ रहा है, ब्लॉक को सिलेक्ट करेंगे। अपने यहाँ पे गांव का नाम इंग्लिश में टाइप करेंगे और वही गांव मोहल्ला का नाम हिंदी में टाइप करना होगा। पोस्ट ऑफिस हिंदी इंग्लिश में अपना वार्ड नंबर, अपना पिन कोड यहाँ पे फिल करेंगे। नीचे में चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कि मतलब कि आपका जो गांव है, आपका जो शहर है वो किसके अंतर्गत आता है, ग्राम पंचायत के अंतर्गत आता है, नगर निगम या फिर नगर नगर परिषद या नगर पंचायत। तो हम जो आते हैं वो ग्राम पंचायत यानी कि विलेज पंचायत के अंतर्गत आते हैं। तो हम यहाँ पे ग्राम पंचायत पे क्लिक करेंगे और नीचे में आपका ग्राम पंचायत का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसमें से आप अपने गाँव का नाम यानी कि पंचायत का नाम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप नगर निगम से आते होंगे तो यहाँ पे नगर निगम का नाम आपको देखने को ऑप्शन मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे ग्राम पंचायत से आते हैं, अपने यहाँ पे गांव का पंचायत का नाम सेलेक्ट करेंगे और नीचे आ जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे वर्तमान पता फिल करना होगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो Bihar में जो परमानेंट एड्रेस है वो कहाँ है, इसमें आपको फिल करना है। उसके बाद अभी आप प्रेजेंट में कहाँ पे रह रहे हैं, जो आपने ऊपर फिल किया है जो एड्रेस, अगर उसी एड्रेस पे आप रह रहे हैं तो यहाँ पे आपको टिक कर देना है, ठीक। अगर आप ऊपर में जो आप एड्रेस फिल किए कर किए हैं वो आपका परमानेंट एड्रेस हुआ, लेकिन उस एड्रेस पे अभी आप नहीं रह रहे हैं, किसी अन्य जगह पे रह रहे हैं और बहुत दिनों से लगभग रह रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में अगर आप चाहें तो आप अपना जो यहाँ पे स्टेट वाइज सभी स्टेट का नाम देखने को मिल जाएगा और डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है आप अपना जो है डिटेल को यहाँ पे फिल कर देंगे। हालांकि मेरा जो दोनों एड्रेस है, परमानेंट एड्रेस जो मैंने ऊपर में फिल किया है वो इसी एड्रेस में अभी भी रह रहा हूँ, तो इसलिए हम यहाँ पे टिक कर दिए हैं। ऊपर नीचा दोनों एड्रेस आपका सेम फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको थाना सेलेक्ट करना होगा कि आपका थाना कौन सा है, वो उस थाना में जो है उसी थाना से जो आपका वेरिफिकेशन होगा और उसी थाना से आपका ये character certificate जो है इशू किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक फ़ोटो जो है यहाँ पे देना होगा और यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे जो फोटो आप देंगे ना, फोटो के ऊपर पे सिग्नेचर कर देना, यानी कि सेल्फ अटेस्टेड, खुद का सिग्नेचर करके और 50 से 100 के बी के अंदर में जो है आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। और यहाँ पे आपको पेशा बताना है कि आप क्या है। हम स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप कोई अन्य ऑप्शन में से किसी में से आते हैं तो उसके अनुसार आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। अगर आपका कोई ऑप्शन नहीं मिलता है तो अदर का ऑप्शन क्लिक करके आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे हम स्टूडेंट को सिलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको ये भी बताना होगा, ये जो आप character certificate यानी कि आचरण प्रमाण पत्र बना रहे हैं तो कौन से काम के लिए आप बना रहे हैं। यहाँ पे देखिए कुछ काम का यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। पासपोर्ट के लिए आप बना रहे हैं या फिर शस्त्र लाइसेंस के लिए बना रहे हैं या फिर सार्वजनिक, यानी एक से अधिक कामों में आप जो यहाँ पे टिक कर सकते हैं। आप आप जिस काम के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसी काम को यहाँ पे आप टिक कीजिए। किसी प्रकार की सरकारी सहायता प्राप्त करने वाले जो है एनजीओ संस्था में ऐसे व्यक्ति, इनमें से आप देख लेंगे और अपने अनुसार कोई सा भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर देंगे। अगर आपका ऑप्शन नहीं मिलता है तो अन्य के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपने कामों को जो है यहाँ पे लिख सकते हैं। हालांकि यहाँ पे स्टूडेंट हम हैं और काम करने के लिए बनवा रहे हैं तो यहाँ पे हम इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, विभिन्न सरकारी विभागों, निगमों, निकायों में संविदा यानी ठेका पर काम करने के लिए। तो इसी के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और नीचे में आपको यहाँ पे अपना जो है पिछले दो वर्षों का अधिवास विवरण, मतलब पिछले दो साल आप जो एड्रेस पे रह रहे हैं उस एड्रेस को यहाँ पे फिल करना है। मतलब पिछले दो साल का जो है ना आपको यहाँ पे अधिवास जो विवरण फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो अस्थाई है, वर्तमान है, वो यहाँ पे फिल करना होगा। अगर आप वर्तमान यानी कि कुछ दिनों से आप रह रहे हैं वर्तमान में, फिर उसके बाद हो सकता है कि इस जगह से आप चले जाएंगे तो वर्तमान सेलेक्ट कीजिए, ठीक ना। लेकिन यहाँ पे हम जो है अस्थाई पता सेलेक्ट करने वाले हैं क्योंकि जो ऊपर में मेरा एड्रेस है वही एड्रेस हम यहाँ पे फिल करने वाले हैं। उसके बाद आपका जिला कौन सा है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे और उसके बाद जो आपका ये ब्लॉक है कौन सा है, यानी कि अभी आप जो जिस जगह पे रह रहे हैं उस जगह का, तो उसको आपको यहाँ पे फिल करना होगा और आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करना होगा। और यहाँ पे आपको ये बताना होगा इस जगह पे आप कब से रह रहे हैं, पिछले दो वर्ष में कब से रह रहे हैं। तो यह जिस जगह, इस जगह पे हम जो जन्म से रह रहे हैं, तो ऐसे अगर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अगर ऑप्शन देता सेलेक्ट करने का तो हम डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर देते, लेकिन यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन नहीं दे रहा है, तो जो दे रहा है हम उसी को यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो देखिए पिछले दो वर्ष का बोला है विवरण सेलेक्ट करने के लिए, आप चाहे जैसे दो हज़ार चौबीस है तो दो हज़ार तेईस और दो हज़ार बाईस यानी कि बाईस सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे जो है ना जन्म से रह रहे हैं तो ऐसा करते हैं जो ऑप्शन दिया है ना सबसे ऊपर वाला हम इसी को सिलेक्ट कर देते हैं। यानी कि इसका मतलब ये हुआ जैसे कि इसमें लास्ट वाला ऑप्शन हम सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पे ओके का ऑप्शन आएगा, फिर से जो आपको यहाँ पे अगस्त सेलेक्ट कर देना। इसका मतलब ये हुआ इस जगह पे जो हम है ना जनवरी 2017 से अगस्त 2024 तक रह रहे हैं। हालांकि ये हमको हमसे पूछा गया दो वर्ष का ही विवरण पूछा गया, आप चाहे तो सत्रह के जगह पे बाईस इक्कीस कोई सा भी यानी कि चौबीस जैसे है ना तो दो साल, जैसे कि तेईस चौबीस एक साल, बाईस तेईस एक साल, यानी कि दो साल, तो बाईस यहाँ पे आप चाहे तो सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक ना। एक बाईस हो गया आपका एक साल, तेईस एक साल, दो साल हो जाएगा क्योंकि चौबीस अभी पूरा नहीं हुआ है, तो यहाँ पे बाईस भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे सत्रह सेलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि हम जन्म से रह रहे हैं और जो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है वही हम यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं। तो आप अपने अनुसार यहाँ पे देख लेंगे और उस अनुसार से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे शपथ पत्र ये पहले से आपको देखने को भरा हुआ मिलेगा, यहाँ पे आपको टिक कर देना है।
और इस कैप्चर को यहाँ पे फिल कर देना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सारा डिटेल को फिल करके कैप्चर को फिल करके सबमिट करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। आपको नीचे की तरफ आना है और नीचे में जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले इस डिटेल को चेक कर लेंगे, अगर सारा चीज़ आपका सही रहेगा तो अटैच के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अगर कुछ लगे गलत है तो एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे अटैच के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपका दस्तावेज वाला आ जाएगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, कोई सा भी एक डॉक्यूमेंट देना है। यहाँ पे हम आधार कार्ड देते हैं, आधार कार्ड का दोनों साइड का देना है और सिग्नेचर करके आपको अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट का जो साइज रखेंगे वो 200 केबी में आप रखेंगे, चाहे पीडीएफ दीजिए, पीएनजी दीजिए या जेपीईजी दीजिए या जेपीजी साइज दे सकते हैं। चूज फाइल के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाएगा। तो आपका जो भी डॉक्यूमेंट आएगा उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे जो हम अपना डॉक्यूमेंट को यहाँ पे खोजते हैं और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा जो आपको पहले से नाम लिख करके रखना है ताकि जो है खोजने में किसी प्रकार का जो है दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे जो है हम डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मेरा डॉक्यूमेंट यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद सेव के ऑप्शन पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये डॉक्यूमेंट जो है आगे की पेज पे लेके चला जाएगा, यानी कि नेक्स्ट पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे दस्तावेज में आपको एक बार आधार के ऑप्शन पे क्लिक करके चेक कर लेना है कि आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया है सेम आपने अपना ही डॉक्यूमेंट अपलोड किया है या फिर गलती से कोई और तो डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो गया। अगर आपका गलती से कोई और डॉक्यूमेंट गलती से अपलोड हो जाता है तो यहाँ पे कैंसिल पे क्लिक करके आपको दोबारा से फॉर्म को अप्लाई करना होगा। उसके बाद लास्ट में यहाँ पे आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका फॉर्म जो सबमिट हो जाएगा, आपका डिटेल निकल के इस प्रकार से आ जाएगा। एक्सपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको यहाँ से डाउनलोड करके रख लेना है। जब ये आप डाउनलोड करके रखेंगे तो डाउनलोड करने के बाद जो है आपका रिसीविंग कुछ इस प्रकार से शो करेगा, जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे। यहाँ पे आपको डेट देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपका फोटो, इधर आपका सारा डिटेल। ये सर्टिफिकेट बनने में आपको जो है चौदह दिन का समय लगता है और इसमें सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा। और ये सर्टिफिकेट जब आप अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई करने के बाद जब आप डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड करने के बाद आपका सर्टिफिकेट कुछ इस प्रकार से शो करेगा। यहाँ पे आपका जो है चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि character certificate लिखा हुआ रहेगा। आपका यहाँ पे देखिए प्रमाण पत्र संख्या जिसे एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर भी बोला जाता है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। किस डेट को इश्यू हुआ ये डेट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो आपका फोटो रहेगा इसमें आपका सारा डिटेल देखने को मिलेगा। और जो आप अप्लाई करते समय आपने जो जो दो वर्ष का आपने डिटेल फिलअप किया था, अगर दो वर्ष का करेंगे तो दो वर्ष का डिटेल यहाँ पे शो करेगा। हम यहाँ पे सत्रह से चौबीस का डिटेल फिल किए थे तो सत्रह से चौबीस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको जो है ना वो ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि किस काम हेतु आपने जो यहाँ पे अप्लाई किया था, वो ऑप्शन यहाँ पे जो है आपको ये आप देखने को मिल जाएगा। ये सर्टिफिकेट जिस दिन आपका इशू होगा उस दिन से लेके अगले छः महीना तक आपका जो ये वैलिड रहेगा। आप चाहे तो क्यूआर को स्कैन करके इसका एप्लीकेशन पे जाएंगे तो स्कैन करके आप दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डिजिटल सिग्नेचर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपका डिटेल देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखना होगा, जब आपका अप्लाई हो जाता है, अप्लाई होने के बाद आपको डाउनलोड भी करना होता है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको करना ये होगा कि फिर से आपको इसी वेबसाइट पे आना होगा और यहीं पे एक ऑप्शन देखिए आपको मिलेगा सर्टिफिकेट डाउनलोड करेगा। ये वेबसाइट आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर अंग्रेजी में आएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड सर्टिफिकेट का, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और जो आपका रिसीविंग मिला है उसमें आपका एप्लीकेशन नंबर, रेफरेंस नंबर होगा, उसको यहाँ पे आपको फिल करना होगा और अपना नाम लिखना होगा। इस कैप्चर को यहाँ पे लिख करके यानी कि फिल करना होगा। डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखना होगा, जब आप अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई करने के बाद आपने जो भी थाना को सिलेक्ट किया था उस थाना में ये एप्लीकेशन का रिक्वेस्ट चला जाता है और आपका थाना में जो है अगले कुछ दिन में यानी कि चौदह दिन तो इसका बनने का समय है, लेकिन चौदह दिन से पहले ही जो आपको थाना से जो है ना ये जो आपने अप्लाई किया है इसका वेरिफिकेशन के लिए आपके पास एक कॉल आएगा। इसलिए आपने जो नंबर दिया था उस नंबर को हमेशा आप चालू रखेंगे। अगर चालू नहीं रखते हैं, कॉल आता है, कॉल नहीं रखता है तो ऐसी स्थिति में आपका फॉर्म को रिजेक्ट कर देगा। अगर आपका कॉल चालू रहेगा तो आपके पास कॉल आएगा और कॉल आने के बाद आपको बोला जाएगा कि आपने जो है character certificate apply करने के लिए अप्लाई किया था तो आप जो है अपना थाना आकर के जो है आपको वेरिफिकेशन करवा लेना है, ठीक। उसके बाद वेरिफिकेशन होने के बाद वहाँ पे आपको जो एक दो जगह सिग्नेचर करना होगा, ठीक है। जो भी प्रोसेस आपको बोलेगा वो प्रोसेस करना है, अपने साथ रिसीविंग, अपने आधार कार्ड को लेके जाना है, ठीक। उसके बाद आपका जो है वहाँ पे प्रोसेस होने के बाद आपको घर आ जाना है। उसके बाद जो भी जो भी डेट आपको इसमें देगा कि ये आपका जो इस डेट में बन जाएगा, जैसे कि ये प्रमाण पत्र है, ठीक, यहाँ पे मेरा रिसीविंग है, रिसीविंग में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि ये प्रमाण पत्र जो आपको बोला गया है कि पाँच नौ दो हज़ार चौबीस को मिल जाएगा, यहाँ पे ऐसा बोला गया सेवा प्रदान करने की प्रस्तावित तिथि। तो इस डेट को आपको जो है online ke Madhyam से आके डाउनलोड करने का प्रयास करना है। अगर आपका बन गया होगा तो डाउनलोड हो जाएगा। कभी-कभी पाँच जो यहाँ पे डेट रहता है इस डेट के दो तीन दिन बाद भी आपका जो है बनता है, तो आपको इस डेट तक या इस डेट के बाद जो है ना आपको online के माध्यम से आके चेक करते रहना है कि आपका बना है या नहीं बना है। आपने जो ईमेल आईडी दिया है उस ईमेल आईडी पे अगर बन जाएगा तो भेज देगा विभाग की ओर से। तो यही था आज का वीडियो। उम्मीद है कि ये वीडियो जो है आप सभी को पसंद आया होगा। और किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।